नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में देखेंगे सामान्य हिंदी का प्रश्न, यानी कि जो सेट हम दे ले रहे हैं ये दोस्तों जूनियर असिस्टेंट 2023 का जो पेपर हुआ था उसको यहाँ पर देखने वाले हैं। सॉल्व पेपर है 27/8/2023 का। तो दोस्तों इससे आपको एक आइडिया चलेगा कि क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाता है पेपर में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से जो है मूर्धन्य दोस्तों जो है इसको कई प्रकार से देखिए, मूर्धा कभी कभी लिख देगा, कभी कभी मूर्धन्य लिख देगा, कभी कभी मूर्धन्य लिख देगा, व्यंजन है, तो इनमें से कौन सा है? तो मैंने जो है करवा रखा है इसको। तो देखिए मूर्धा मतलब क्या आता है, मैंने आपको उच्चारण वाले में याद करवाया था कि फोल्ड हो जाता है। फोल्ड मतलब मूर्धा मतलब क्या होगा, होठ, सॉरी जो जीभ है वो फोल्ड होता है। मतलब देखिए अगर ट वर्ग की बात करें, इसमें दोस्तों क्या होता है, इसमें जो है ट वर्ग में अगर आप देखें तो ट बोलिए, ठ बोलिए, ड बोलिए, ढ बोलिए, ये सब जब आप बोलेंगे, उच्चारण करेंगे तो क्या होगा, मूर्धा हो जाएगा। जो जीभ है, जीभ जो है मुड़ जाएगा, या फिर कहिए कि उच्चारण से क्या होगा, मुड़ जाएगा। मुड़ से आप मूर्धा याद रखिएगा। तो ट वर्ग में ही आता है ट, ठ, ड, ढ, तो ये आपका मूर्धा हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से अगर बात करें क वर्ग, तो क, ख, ग, घ, ये सब क्या है, ये दोस्तों जो है आपका क, ख, ग ये कंठ के अंतर्गत आता है। किसके, कंठ के, ठीक है। उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा, कंठ हो जाएगा। ट वाला मूर्धन्य या मूर्धन्य जो भी लिखा है मूर्धा हो जाएगा, ठीक है। अगर बात करेंगे इसी प्रकार से ज, झ, तो जो च वर्ग का है, किसका है, च वर्ग का है, उसके अनुसार ये क्या हो जाएगा, तालव्य या फिर तालु हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तालव्य हो जाएगा, ठीक है। तो ये सबसे क्वेश्चन बन सकते हैं, इसलिए हम इसको करवा रहे हैं। प और फ है, प वर्ग दोस्तों जो है क्या है, ओष्ठ है, और फ जो आता है, फ दोस्तों जो है ये दंतोष्ठ होता है, दांत प्लस ओष्ठ होता है। तो सब याद रखिएगा। वैसे इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। तो ये जो चैप्टर है कौन सा, ध्वनि, इसको ध्वनि में भी पढ़ते हैं, वर्णमाला भी चैप्टर में आपको मिल जाएगा, वर्णमाला में। तो ये सब आप देख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। नेक्स्ट देखिए, नाम धातु क्रिया का प्रयोग किस वाक्य में है, इनमें से कौन सा है जिसमें नाम धातु क्रिया का वाक्य का यूज हुआ है। तो नाम धातु क्रिया कहते किसको हैं? तो दोस्तों जब वाक्य में किसी अगर क्रिया की बात करेंगे तो किसी कार्य के होने अथवा दोस्तों जो है करने का जब पाया जाएगा तो इसको क्रिया कहते हैं। लेकिन नाम धातु जो होता है वो जब संज्ञा सर्वनाम या विशेषण, संज्ञा सर्वनाम या विशेषण शब्दों के अंत में क्या हो गया, प्रत्यय जुड़ने पर संज्ञा हो, सर्वनाम हो या विशेषण, इनके अंत में प्रत्यय जोड़ने पर क्या होगा, क्रिया की तरह दोस्तों ये क्रिया का निर्माण हो जाता है। जैसे उसको नाम धातु कहते हैं। जैसे कि देखिए पहला नंबर ऑप्शन, उसने मेरी पूरी संपत्ति हथिया ली, हथिया ली, तो इसी में दोस्तों जो है क्या हो जाएगा आपका हथियाया, ये दोस्तों क्या है, ये क्रिया का निर्माण यहाँ पर हो जा रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, यही आपका नाम धातु हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नाम धातु क्रिया, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, हथियाना ऐसे करके कई चीज बनता है। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे बीना जल्दी चली आ। बीना जल्दी चली आ वाक्य में विधेय, विधेय विस्तारण पूछा गया है। तो वाक्य में विधेय विस्तारण दोस्तों क्या होगा, इसमें दोस्तों जो है जल्दी जो है विधेय विस्तारण होगा। क्या होगा, जल्दी। विधेय जो विस्तारण है, विधेय की विशेषता बतलाने वाले जो शब्द समूह है या फिर जो शब्द है इसको विधेय विस्तारण या विस्तारण कहते हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा जल्दी चलिया में जो जल्दी है, जल्दी जो है वो चलिया का क्या बता रहा है, विशेषता बता रहा है। ठीक है, तो जल्दी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा या कौन सी दोस्तों जो सुमित्रा नंदन पंत की कृति नहीं है। कुरुक्षेत्र किसका है, रामधारी सिंह दिनकर, तो ये दिनकर जी की है, न कि सुमित्रानंद पंत जी की, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। सुमित्रानंद पंत जी की और भी कृतियां हैं जैसे वीणा, पल्लव, स्वर धूली, और भी हैं जैसे कि बूढ़ा चांद, बूढ़ा चांद एक आपका ग्राम्या है, कला और बूढ़ा चांद, बूढ़ा चांद एक है युगवाणी, क्या है युगवाणी, ये सब इनकी कृतियां हैं। ठीक है, तो याद रखिए कुरुक्षेत्र रामधारी सिंह दिनकर का है। नेक्स्ट बात करेंगे संयुक्त वाक्य की पहचान क्या होती है। तो संयुक्त वाक्य की पहचान दोस्तों देखिए, अगर बात करेंगे रचना के आधार पर तो वाक्य होते हैं तीन प्रकार के। पहला होता है सरल वाक्य या फिर इसी को साधारण वाक्य कहते हैं। एक संयुक्त या फिर संयुक्त, एक संयुक्त होता है और एक आपका होता है मिश्रित या मिश्र। तो देखिए सरल या इसी को साधारण कहते हैं, संयुक्त और मिश्र तीन प्रकार के होते हैं। पूछा गया संयुक्त वाक्य, संयुक्त वाक्य जो होता है दोस्तों वो उसमें क्या होगा, एक प्रधान और एक दोस्तों जो होता है वो समानाधिकरण व उपवाक्य होते हैं, और दोनों जो उपवाक्य होते हैं वो आपस में स्वतंत्र होते हुए भी क्या कहेंगे, किसी एक योजक से जो जुड़े होते हैं। तो अगर ऑप्शन नंबर डी देखिए, दोनों उपवाक्य आपस में स्वतंत्र रहते हुए किसी योजक, योजक क्या रहेगा, और लगा रहेगा, अथवा लगा रहेगा, किंतु लगा रहेगा, इस आदि से जो है ये जुड़े होते हैं, तो इसी को संयुक्त वाक्य कहते हैं। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, जिस क्रिया से सूचित होने वाला व्यापार कर्ता करे और उसका फल कर्ता पर ही पड़े। देखिए जब कर्ता करेगा कर्ता पर ही पड़ जाएगा तो कौन सी क्रिया पूछेगा, तो अकर्मक क्रिया याद रखिएगा, ठीक है। अगर कर्म पर पड़ रहा है तो क्या हो जाएगा आपका सकर्मक, तो ऐसे करके आपका रहेगा, ठीक है। तो ये क्या है, अकर्मक क्रिया आपका राइट आंसर हो जाएगा, बी ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जैसे सीमा गई है तो यहाँ गई का दोस्तों व्यापार फल जो है कर्ता पर यानी सीमा पर, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे के लिए किस कारक का चिन्ह है, तो इसमें आपको कारक भी याद रखना है, कारक। तो जो भी हम पेपर से क्वेश्चंस करवा रहे हैं टॉपिक्स को, इन टॉपिक्स को क्लियर कर लीजिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देखिए कारक जो होते हैं वो आठ होते हैं, कर्ता कर्म, जैसे कर्ता ने कर्म को आपने याद किया हुआ है, करण से संप्रदान के लिए, तो संप्रदान के लिए क्या होता है, के लिए, यही के लिए पूछा गया है। अपादान होता है अलग होने के उसमें संबंध रहेगा, मतलब उससे संबंध पता चलेगा, अधिकरण संबोधन हे भो जो बोलते हैं, तो ये सब दोस्तों आपसे पूछा जाता है। आठ आपका होता है, इनमें से पूछा गया के लिए, के लिए संप्रदान के लिए होता है, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से किस अलंकार में शब्द का प्रयोग एक बार ही किया जाता है पर उसके एक से अधिक अर्थ निकलते हैं। एक बार ही प्रयोग होगा, उसके एक से अधिक बार जब अर्थ निकलेंगे तो श्लेष अलंकार होता है, ठीक है। यमक में क्या होगा, कनक कनक वाला याद किए हैं आप, तो यमक में जो है या एक लिखा रहेगा, एक का अलग दूसरे का अलग निकलेगा, धतूरा और सोना। लेकिन श्लेष में क्या होता है, अनेक निकलेगा, एक से अधिक दोस्तों जो है इसमें अर्थ निकलने रहता है, एक बार ही प्रयोग होता है। अच्छा, यहाँ पर जो है एग्जाम्पल, जैसे आपका पानी वाला अगर आपको याद है, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुस चून। तो दोस्तों ये इसमें क्या है, पानी जो शब्द है इसका तीन अर्थ है, जिसे एक है चमक, एक कई बार ये आता है क्योंकि एक है प्रतिष्ठा के लिए यूज किया गया है और एक जल पानी के लिए, ठीक है। तो ये तीनों है, तो यानी श्लेष अलंकार हो जाएगा। वैसे एक एक टॉपिक मैं इसको क्लियर करा दूंगा, अलंकार टॉपिक्स नेक्स्ट याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा पत्र औपचारिक पत्र नहीं है। तो औपचारिक क्या होता है, जो औपचारिक पत्र किसको कहते हैं, सरकारी विभाग में अगर आप कर रहे हैं, प्रधानाचार्य को भेज रहे हैं, व्यवसाय में कोई पत्र लिख रहे हैं, आवेदन पत्र, प्रार्थना पत्र, ये सब जो रहता है ना, ये औपचारिक पत्र होता है। देखिए अंक तालिका की नई प्राप्ति प्राप्त करने हेतु केंद्रीय जो माध्यमिक शिक्षण बोर्ड में लिखा जाने पत्र, ये भी आपका औपचारिक पत्र है, कौन सा नहीं है बताना। कक्षा में प्रथम आने पर जो है, अच्छा प्रथम स्थान प्राप्त करने पर पुत्र के लिए पिता द्वारा लिखा जाने वाला जो बधाई पत्र है, यही नहीं है औपचारिक पत्र। बाकी आप देखिए पुस्तक मंगवाने के लिए विक्रेता लिखा जाने वाला पत्र, अवकाश के लिए प्रधानाचार्य, ये सब जो होता है ये सब क्या है, ये सब औपचारिक है, जो परिवार सदस्य में व्यवहारिक हो जाता है, ठीक है, या दोस्त मित्र को लिखेंगे तो। नेक्स्ट बात करेंगे, नीचे दिए गए उदाहरण के साथ संधि का नाम निम्नलिखित में, मतलब आपको बताना किस विकल्प में अशुद्ध है, मतलब इनमें से संधि का नाम दिया है, ठीक है, जिसे दिगंबर में व्यंजन संधि है, महाबड़ों में आपका दीर्घ है, सदैव है, वनोत्सव है। तो इसको मैंने ट्रिक से भी करवा रखा है, आप कहेंगे तो एक बार और करा दूंगा। तो दिगंबर में आपका होता है दिक, दिक प्लस अंबर आपका हो जाता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, व्यंजन संधि, बिल्कुल ठीक है। महा रणव दोस्तों जो है ये दीर्घ जो है स्वर संधि है, ठीक है, इसमें होता है महा, महा प्लस आपका जो है अर्ण दोस्तों इसका होता है, तो दीर्घ स्वर संधि आपका हो जाएगा। सदैव, सदैव में दोस्तों मैंने आपको ये वृद्धि संधि है, डबल क्लिक से मैंने आपको ऊपर से बताया था, और एक रहेगा तो क्या हो जाएगा, जो है गुण संधि हो जाएगा। तो यही आपको मैंने ट्रिक से बताया था। तो यहाँ पर दीर्घ दिया है। वनोत्सव में क्या होगा आपका, वनोत्सव का जो मतलब कहेंगे संधि विच्छेद होता है वो होता है आपका वन धन उत्सव। तो मैंने आपको ऊपर के से याद करवाया था कि गुण संधि होगा, गुण स्वर संधि, तो इसका जो है दीर्घ दिया है, यही आपका गलत हो जाएगा। सदैव का जो संधि विच्छेद हो जाएगा सदा धन एव। नेक्स्ट बात करेंगे, जब स्वरों के उच्चारण में ध्वनि मुख के साथ साथ नासिका द्वार से निकलती है, मतलब मुख से भी निकल रही है उसके साथ साथ नासिका द्वार से भी निकलती है, तो उस अनुनासिकता को प्रकट करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हैं। देखिए अनुनासिकता जो है ना, यही बता दे रहा है कि चंद्रबिंदी लगा होगा, ठीक है। जैसे चांद लिख रहे हैं, क्या लिख रहे हैं, चांद, तो ये क्या है, नाक से भी निकल रहा है, ठीक है। तो वही आप याद रखिएगा, चंद्र बिंदु लगा देते हैं, ठीक है। अनुनासिकता आ जाएगा ना तो ऐसे कर दीजिएगा, ठीक है। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जैसे मैंने आपको याद करा था अनुनासिक कौन से होते हैं, जैसे अंग हो जाएगा, और आपको मैंने याद कराया था नासिक के जो होता है नासिक के, तो अनुनासिक मतलब ये हो जाएगा आपका। और नासिक के जब बोल देगा तो क्या होगा, नासिक के जब बोल देगा तो मतलब नाक से निकलने वाले, जैसे आपका इया होता है, अणा होता है, अंगा होता है, और जैसे गंग गणपति नमः में आप देखेंगे यहाँ पर ऐसे हो जा रहा है, अंग की मात्रा जो होती है मतलब इसको ऐसे लिखते हैं। तो ये सब नासिक क्या होते हैं, उच्चारण स्थान मैंने याद करवा रखा है, इससे पीछे वाला ध्वनि वाला vdo देख लीजिएगा। किस युग्म में अशुद्धि है, गलत वाला आपको बताना है। सतसई में देख रहे हैं यहाँ पर अंक आ रहा है तो अंक वाला द्विगु समास होता है। प्रतिवर्ष दोस्तों दिया है, प्रतिवर्ष में कर्मधारय नहीं होगा। दाल रोटी में द्वंद्व समास है, बिल्कुल ही ठीक है। जोड़ा रहता है, रात दिन दिन रात, ये सब जो है रहता है। आज जन्म में आ लगा हुआ है, अव्ययी भाव समास है। प्रतिवर्ष में भी आपका अव्ययी भाव ही होगा। प्रति मैंने ये आपको करवाया था याद, अव्ययी भाव ये भी होगा, तो यही आपका गलत है, कर्मधारय कर दिया गया है, ठीक है।
समास, नेक्स्ट टॉपिक याद कर लीजिएगा, समास पेपर में पूछा गया। नेक्स्ट बात करेंगे, यदि नेहा परिश्रम करती तो परीक्षा में अवश्य उत्तीर्ण हो जाती। बात बताना आपको है वाक्य में क्रिया का काल कौन सा है। देखिए नेहा यदि यानी हेतु है, अगर ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, यानी यदि नेहा परिश्रम करती तो परीक्षा में अवश्य उत्तीर्ण हो जाती, यानी भूतकाल है, हेतु मत भूतकाल, यानी ऐसा करते तो ऐसा आपको रिजल्ट मिलता, ऐसा करते बीत चुका है, ऐसा करेंगे हो जाएगा तो क्या भविष्य हो जाएगा, लेकिन ऐसा करते तो आपको ऐसा रिजल्ट मिलता, लेकिन आपने ऐसा मतलब नहीं किया, ऐसा आपको रिजल्ट मिला, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, हेतुमान, क्या कहते हैं इसको, हेतु हेतु मद भूतकाल। नेक्स्ट बात करेंगे, रेखांकित जो पदबंध है का प्रकार बताइए, इसमें कौन सा प्रकार है। उस जैसा जिंदा दिल इंसान मिलना कठिन है। जिंदा दिल, तो दोस्तों ये क्या कर रहा है, ये दोस्तों क्या बता रहा है, विशेषता बता रहा है। क्या बता रहा है, जिंदा दिल में दोस्तों जो है पदबंध में विशेषण बता रहा था, विशेषता बता रहा था, विशेषण दोस्तों पदबंध हो जाएगा, क्या हो जाएगा, विशेषण पदबंध, यानी कि राइट आंसर इसका जो है ए हो जाएगा, ठीक है। अगर यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर किसकी विशेषता बता रहा है दोस्तों, जो है उस इंसान की बता रहा है, तो आपका विशेषण पदबंध यानी ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पदबंध जो होते हैं वो एक से अधिक जो शब्दों का समूह होता है उसी को पदबंध कहते हैं, मिल करके जो है एक पद की इकाई के रूप में ये कार्य करता है। नेक्स्ट बात करेंगे, यहां भी आपका वही आ गया, देखिए पदबंध को व्यक्त करने के लिए कौन सा विकल्प सर्वोचित है। पदबंध को किस जो है भाषा में, मतलब कौन से शब्द में बढ़िया से बताया गया है। तो पहला जो कह रहा है वो ऑप्शन कह रहा है कि पदबंध शब्दों का समूह है जो वाक्य से स्वतंत्र, स्वतंत्र थोड़ी होता है। नेक्स्ट देखिए, पदबंध एक से अधिक शब्दों का समूह है जो मिलकर एक पद या इकाई के रूप में कार्य करता है, तो यही आपका ठीक है, ठीक है। अभी हमने इसके बारे में भी डिस्कस ही किया है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पदबंध जो है पदों का एक समूह है जो अनेक पदों का कार्य करता है, अनेक पद का थोड़ी कार्य करता है। पदबंध उपवाक्य का दूसरा नाम है, ये भी लगभग लगभग ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर बी जो है सर्वोचित जो है विकल्प है। नेक्स्ट बात करेंगे, नीचे दी गई तालिका में आपको अशुद्धि जो मेल कौन सा है इसमें आपको बताना है। देखिए यहाँ पर वर्ण दिया है, यहाँ पर प्राण तत्व दिया है, यहाँ पर श्वास कंपन दिया है, यहाँ पर आपका उच्चारण दिया है। देखिए श्वास तो ऐसे लिखाता है, लेकिन दोस्तों जो है जब भी लिखेंगे टाइपिंग में ना तो ऐसे लिखा जाता है, तो ये आप समझिएगा श्वास ऐसे लिखाता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखिए वर्ण दिया है तो देखिए मैंने अभी आपको याद करवाया था घोष, अघोष, अल्प प्राण, महाप्राण। तो क का जो उच्चारण स्थान है वो कंठ ही है। क वर्ग का टोटल जो है उच्चारण स्थान क्या है, कंठ है। अब यहाँ पर आ जाइए, लेकिन अंग ये सब जो है ना, पांचवा वाला ई ये सब क्या है, नासिक के है उनका उच्चारण स्थान, तो इसका ये तो ठीक है। अघोष और घोष में मैंने आपके क्या बताया था, घोष अघोष में मैंने अघोष, अघोष किसको कहते हैं, जिसमें ज़्यादा गूंजायमान नहीं होगा। क ख जो है ये घोषणा नहीं कर रहे हैं। बाकी आप देखिए ग घ ये सब क्या घोष हो रहा है, यानी अघोष है क बिल्कुल ठीक है, ठीक है। यानी पहला घोष में क्या होता है, अघोष में सॉरी, पहला और दूसरा अघोष होता है। अल्प प्राण में क्या होता है, पहला होता है, तीसरा होता है, पांचवा होता है, ठीक है। इसको मैंने करवा रखा है अच्छे से। पहला तीसरा मतलब क होगा, फिर उसका क्या होगा, ख नहीं होगा, ग होगा, ठीक है, ग होगा। फिर उसके बाद दोस्तों जो है अंग घ नहीं होगा, अंग होगा, ठीक है। तो इसको मैंने अच्छे से करवा रखा है, अभी देख लीजिएगा, अभी आपको बता दिया। वैसे ही आपका देखिए यहाँ पर देखिए छ है, यानी दूसरा है, दूसरा ये आपका क्या होगा, आपका जो है अघोष होगा, बिल्कुल ठीक है। और दूसरा महाप्राण के अंतर्गत आता है, तो दोस्तों ये जो दोस्तों महाप्राण के अंतर्गत आता है, क्योंकि दो और चार जो है महाप्राण के अंतर्गत, बिल्कुल ठीक है। और च वर्ग का जो है तालु होता है, च वर्ग का क्या होगा, ये क वर्ग का कंठ होता है, च वर्ग का तालु होता है। ड का देखिए तो आपका ट वर्ग में आता है ये, तो मूर्धा होता है, बिल्कुल ही ठीक है। ट वर्ग का क्या होगा, मूर्धा होता है, ठीक है। और देखिए ट ठ ड, यानी ये तीसरे नंबर पे आता है, तो तीसरा जो होता है वो स घोष होता है, यानी गूंजायमान होगा। तो तीसरा है ये, तो मैंने आपको बताया कि तीसरा और उसके बाद वाला चौथा, ये मतलब ये सब क्या होता है, गुंजायमान होते हैं, यानी सघोष, घोष या सघोष कह सकते हैं, ठीक है। तो ये गुंजायमान है, बिल्कुल ठीक है। अल्प प्राण है क्योंकि तीसरा, पहला, तीसरा और पांचवा अल्प प्राण होता है, तो बिल्कुल ही ठीक है ये, यानी ये भी ऑप्शन सही है। अगर ध में देखिए तो, तो ध जो है ये किसका है, ये दोस्तों जो है त वर्ग का है, किसका है, त का। त का जो होता है वो क्या होता है, त का दंत होता है, क्या होता है, जबकि यहाँ पर क्या दिया है, ओष्ठ दिया है, तो यही इसका गलत है, ठीक है। तो पूरा आपको यहाँ पर बता दिया है आपको मैंने ध्वनि वाला जो अभी इससे जस्ट पीछे वाला जो वीडियो है उसको देख लीजिएगा, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा एक एक चीज़, उससे क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो ध्वनि का जिसे एक चैप्टर जो है हमने वर्णमाला वाला करवा दिया है, उससे ये क्वेश्चन था। नेक्स्ट बात करेंगे अर्ध विराम चिन्ह कहाँ लगता है। देखिए अर्ध विराम जब चिन्ह लगता है उसको ऐसे दर्शाते हैं, ऐसे, ठीक है। और जो ये एक कॉमा होता है उसको अल्प विराम कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, इसको अल्प विराम कहते हैं। क्या कहते हैं, अल्प विराम चिन्ह। जो खड़ी पाई है उसको पूर्ण विराम कहते हैं, पूर्ण विराम तो विराम चिन्ह वाला भी आप देख लीजिएगा। तो अर्ध विराम दोस्तों कहाँ लगता है? जहां अल्प विराम की अपेक्षा थोड़ा कम रुकना, नहीं कम नहीं ज्यादा रुकना होता है। देखिए जहां अल्प विराम मतलब ये कॉमा से थोड़ा सा इसकी अपेक्षा में क्या होगा, अधिक रुकना होता है तो वहीं लगाते हैं, ठीक है। पूरा रुकना रहेगा तो पूर्ण विराम लगा देंगे, खड़ी पाई। उद्धरण चिन्ह क्या होता है, ऐसे करके नहीं करते हैं, उसी को उद्धरण चिन्ह कहते हैं, ठीक है। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे वैदिक संस्कृत से लेकर आधुनिक युग तक की हिंदी के विकास का सही क्रम कौन सा है। तो देखिए हिंदी का विकास का मैंने आपको ऐसे याद करवाया था, संस्कृत पहले स, फिर उसके बाद प प, स प प, फिर अ अ, फिर आपका ह। तो देखिए इसमें मैंने याद करा था संस्कृत, पाली, प्राकृत, ठीक है, फिर उसके बाद अपभ्रंश, अवहट्ट, हिंदी। तो लेकिन यहाँ पर देखिए वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, तो इसमें थोड़ा सा बस दिमाग लगाना है कि वैदिक सबसे पहले आएगा, पहले जो है वैदिक रहेगा, उसके बाद लौकिक रहेगा। तो वैदिक संस्कृत, वैदिक संस्कृत, वैदिक, फिर लौकिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, ये गलत हो गया, ये है ही नहीं। यानी आपका इन जो है दोनों में से कोई राइट आंसर होगा, यानी कि या तो ए या तो सी, ठीक है। वैदिक संस्कृत, वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, फिर उसके बाद क्या आना चाहिए, पाली आना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पर ये बिल्कुल ही ठीक है, पाली आना चाहिए। अब अपभ्रंश, अपभ्रंश बाद में आता है, पाली फिर प्राकृत फिर अपभ्रंश फिर आपकी हिंदी आ जाएगी, या प्रारंभिक हिंदी जो भी कहिए। तो ए नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे भवन, और फिर भवन आ गया क्या, एक सेकेंड, इसमें कुछ गड़बड़ है। पहले दोस्तों आपका भुवन होगा, एक सेकेंड, ये दोस्तों भुवन है, एक भवन है एक भुवन है। तो भवन और भुवन का अर्थ का सही विकल्प आपको बताना है। तो भवन मतलब क्या होता है, घर होता है, तो घर के लिए दिया होगा, एक ये दिया है एक ये दिया है, यानी इन्हीं दोनों बी या इसमें से सी में से राइट आंसर होगा, ठीक है। और भुवन मतलब होता है लोक, लोक या नहीं कहते हैं लोक या जगत, तो वन दिया है, इसको काट देंगे तो महल और जगत, यानी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भुवन था ये, करेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे किस युग्म का विलोम रूप शुद्ध नहीं है, यानी गलत वाला बताना है। तो औदार्य का अनौदार्य आपका बिल्कुल ही ठीक है, जो है उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाएगा, बिल्कुल ये भी ठीक है। संधि का समास नहीं होता, देखिए संधि का होता है संधि विच्छेद, क्या होता है, विच्छेद होता है। समास का होता है समास विग्रह, ठीक है। तो ये दोनों जुड़ने के सेंस में है, विच्छेद आपका होगा, ठीक है। विलोम, श्वास का निश्वास बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो विलोम भी आपको देख लेना है। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द पर्यायवाची हैं, इनमें से कौन सा है जिसमें सभी शब्द पर्यायवाची हैं। तो इसमें देखिए सतीश, ये भी शंकर जी का है, शंकर जी का ही है, शंकर महेश्वर शिव, यानी शिव भगवान के सभी पर्यायवाची यही ठीक है।
ठीक है। तो दोस्तों और भी आपके त्रिपुरारी, भोलेनाथ, महादेव, देवादिदेव, कैलाशपति, एक जो है इम्पोर्टेंट कुछ कुछ आता है जो कि अलग जो होता है, एक मदनारी है इनका पर्यायवाची, क्या है? मदनारी अलग है। चंद्रमौली, ये भी कई लोगों को याद होता है, ठीक है। तो चंद्रमौली भी देखिएगा, चंद्रमौली भी एग्जाम में आ जाता है। तो जो थोड़ा अलग है उनको देख लीजिएगा, बाकी तो सतीश भी थोड़ा अलग है। शंकर, महेश्वर, भोलेनाथ, शिव, देवादिदेव, महादेव, त्रिपुरारी, ये सब सबको याद रहता है। कैलाशपति, शंकर, सतीश नहीं याद रहता है जो है, और आपका जो है मदनारी नहीं याद रहता है, चंद्रमौली नहीं याद रहता है। तो ये सब आप याद कर लीजिएगा। बाकी आप देखेंगे तो कहीं गरुड़ ध्वज दिया है तो उसमें विनायक डाल दिया है, कुछ ना कुछ अलग कर दिया है। नेक्स्ट बात करेंगे अकर्मक दोस्तों जो है धातुओं से बनने वाला और सदैव एक वचन पुल्लिंग और अन्य पुरुष की क्रिया वाला वाच्य कौन सा संभव है। बात क्या हो रही है ध्यान से सुनिए। अकर्मक धातुओं से बनने वाला और सदैव एक वचन पुल्लिंग और अन्य पुरुष की क्रिया वाला वाच्य कौन सा संभव है। ये दोस्तों जो है भाववाच्य संभव है। जैसे समझिएगा इसमें क्या होगा, जैसे आपके कर्म है तो उससे पहले जो जैसे कि कोई भी आपका रहेगा, जैसे चला नहीं जाता, जैसे जो भी आपका काम रहेगा ऐसा रहेगा कि भाव से रिलेटेड रहेगा, मुझसे चला नहीं जाता, मुझसे खाया नहीं जाता, ठीक है, उनसे चला नहीं गया, उनसे किया नहीं गया, ऐसे करके जब रहेगा ना तो उसको क्या करेंगे, ये दोस्तों जो है अकर्मक धातुओं से बनने वाला है दोस्तों, ये भाववाच्य हो जाएगा, ठीक है, भाववाच्य याद रखिएगा, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें न तो कर्ता की प्रधानता होता है न तो कर्म की, ठीक है, इसमें न तो कर्ता की और न ही कर्म की प्रधानता होती है। इसमें किसकी प्रधानता होगी, इसमें होगी भाव की प्रधानता। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, शब्दों के आदि से जुड़कर, आदि कई लोग नहीं समझते हैं, यानी आगे शुरू में, ठीक है, आगे जुड़कर शब्दों का के अर्थ में विशेषता लाने वाले शब्दांश को क्या कहते हैं। आगे जुड़ जाएगा यानी उपसर्ग, पीछे जुड़ जाएगा यानी सॉरी पीछे जुड़ जाएगा यानी क्या होगा, प्रत्यय। तो अ से आगे यानी उपसर्ग और प से प्रत्यय यानी पीछे, ठीक है। और निपात क्या होता है, निपात दोस्तों बल डालता है कोई भी चीज के लिए बल, जिसे तुमको ये करना ही होगा तो ही क्या हो जाएगा, निपात हो जाएगा। तो याद रखिएगा निपात भी एग्जाम में आता है और एक नंबर आपका अलग से आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, आज हमारी बारी है, वाक्य में आज जो है वो कौन सा पद है। आज हमारी बारी में मतलब आज जो है ये क्रिया विशेषण है। क्या है, क्रिया विशेषण है।
जो अव्यय अथवा अविकारी शब्द क्रिया की विशेषता, क्रिया की दोस्तों जो है विशेषता बताएगी तो उसको क्या कहेंगे, उसे दोस्तों क्रिया विशेषण कहते हैं। जिन शब्दों के रूप या फिर वाक्य सदा एक से बने रहते हैं उन्हें अव्यय या अविकारी शब्द कहते हैं। एक से बने होते हैं उसमें चेंज नहीं होता है, उसको अव्यय या अविकारी शब्द कहते हैं, ठीक है। जैसे आज को चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट जो क्वेश्चन है, रेखांकित उपवाक्य का भेद लिखिए, जो मतलब जो अंडरलाइन है। तो ऐसा पत्र लिखो जिसमें विद्यालय की सभी समस्याओं का उल्लेख हो। तो ये कौन सा है, इसमें जिसमें जब लग गया ना तो क्या होगा, विशेषण जो है उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य। अब दोस्तों क्या ये होता है, विशेषण उपवाक्य उन्हें कहेंगे जो प्रधान जो उपवाक्य में संज्ञा या जो कर्म, कर्ता या कर्म अथवा जो सर्वनाम है इसकी विशेषता को बताएगा। मतलब जो पहला वाक्य है ऐसा पत्र लिखो जिसमें, ठीक है, विद्यालय की सभी समस्याओं का दोस्तों उल्लेख हो, तो इसको क्या कहेंगे, विशेषण उपवाक्य, ठीक है। जो, जिसका, जिसमें, जिसकी, जिसके, ऐसे करके लिखा रहेगा। आदि जो है संबंधवाचक सर्वनाम से जुड़े होते हैं, इससे जो है संबंध कर करके जुड़ा रहेगा, ठीक है। पत्र के बारे में बताया जा रहा है, तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों ये आपके 25 क्वेश्चन थे। इसके बाद जो 5 क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, 30 अगर प्रश्न बन जाता है तो वो आपके आते हैं पैराग्राफ से, तो पैराग्राफ से देख देख के करना होता है जो गद्यांश से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास, हमारा वीडियो पसंद आया होगा और पेपर में जहां जहां से क्वेश्चन बने हैं उनका डिटेल वीडियो मैं जल्दी से प्रोवाइड कराने का प्रयास करूंगा। हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ लाइक एंड शेयर। धन्यवाद।